नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूटूब चैनल में दोस्तों आज की सिवडिम आपको बताऊंगा कि आप इंस्टाग्राम की अस्टोरी को किसी के भी इंस्टाग्राम की अस्टोरी को आप उसे अपनी WhatsApp की अस्टोरी में कैसे लगा सकते हैं तो दोस्तों यहाँ पर हम ओपन करते हैं इंस्टाग्राम एप को यहाँ पर हम इंस्टाग्राम एप ओपन करते हैं अब जिस भी a story को open करेंगे वहाँ पी ये username रहेगा जैसे यहाँ पे मैं आपको दिखला दे रहा हूँ यहाँ पे ये मैं a story को open किया तो ये a story का ये username में आप इसे याद कर लिजिएगा और इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा है कि यहाँ से आप इसे सिधे cut कर दिजिएगा और cut कर देने के बाद आप अपने phone में कोई भी browser को open किजिएगा मैं यहाँ पे google को open कर रहा हूँ और यहाँ पे आपको type करना होगा a story saver यहाँ पे आप type किजिएगा a story saver a story saver आप type करके आप इसे search किजिएगा तो यहाँ पे यह जो पहले number पे आ रहा है a story saver.net आप इसे open किजिएगा और दोस्तों यहाँ पे आप नीचे की तरफ आएगा तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा कि यहाँ पे instagram का username डालना होगा जो अभी आप याद किये है वो username डालिएगा मैं यहाँ पे जिस instagram account का story डाउनलोड करना चाहरा हूँ उसका मैं यहाँ यहाँ यूजर नेम डाल रहा हूँ और दोस्तो यूजर नेम डाल देने के बाद आप यहाँ पे क्लिक किजएगा डाउनलोड पे तो दोस्तो यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा I am not robot और यहाँ पे यह जो कर रहा है आप उसे फिलप कर दीजेगा यहाँ पे यह bridge select करने को कर रहा है चेक करता है कि आप कहीं robot तो नहीं है तो यहाँ पे मैं bridge को select कर रहा हूँ जैसे यह bridge है और उसके बाद एक यह bridge है फिर एक यह bridge है और दोस्तो एक यह भी bridge है तो मैं इन चारों को select कर रहा हूँ और इसके बाद मैं क्लिक कर हूँ यहाँ पे verify तो यहाँ पी यह जो instagram account का profile photo है यह profile photo आ जाता है और एक story इसमें लगा हुआ है तो यहाँ पे हम नीचे की तरफ आते हैं तो यह story अगर आप चाहे तो यहाँ से आप इसे play भी कर सकते हैं और इसे download करने के लिए आपको यहाँ पे इस तीन लाइन पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे आप क्लिक कीजएगा download तो दोस्तों यह story यहाँ पे download होना start हो जाता है और यह story अप download हो चुका है तो यहाँ से आपको सिधे इसे cut कर देना होगा और open करते हैं अपने whatsapp को और whatsapp मे आज आने के बाद यहाँ पे हम क्लिक करते अस्टेटस पे और यहाँ पे my status पे क्लिक करके हम इस download किये हुई story को select कर लेते हैं और इसके बाद अगर आप चाहे तो यहाँ पे कुछ लिख सकते और इसके बाद आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा तो यह instagram की story आपकी whatsapp status मे लग जाती है उमीद कर तो यह चोटी से वीडियो आपके काम कीगा और आपके helpful होगी दूस्तों कर वीडियो अच्छे लेगे तीसे लाइक कीजिए share कीजिए अपने दूस्तों में आट से facebook गूर्प में और एससे simple simple वीडियो में अपने चैनल पे लेकर आतर दो तो आप मै अपने चैनल को जरू सिस्क्राइब किजिए मिलते हैं अपने ख्याल रखेगा बाए